नमस्कार, Prime News24 में आपका स्वागत है। मैं हूं अग्रिमा जादौन और खबर अयोध्या से है। साधु संत ही निभाएंगे परिक्रमा की परंपरा, नहीं शामिल होंगे श्रद्धालु। अयोध्या की परिक्रमा मेला में श्रद्धालुओं के प्रवेश पर होगा प्रतिबंध, बाहरी जनपदों से ही वाहनों को नहीं मिलेगा प्रवेश। अयोध्या रामनगरी अयोध्या की हजारों वर्षों पुरानी परिक्रमा की परंपरा पर नहीं लगेगा प्रतिबंध, लेकिन बाहर से आने वाले श्रद्धालु इस परंपरा में नहीं शामिल हो सकेंगे। जिसको लेकर आज अयोध्या जनपद के अधिकारियों ने बैठक के दौरान यह फैसला लिया कि रामनगरी अयोध्या में चौदह के चौदह कोसी व पंचकोशी परिक्रमा हजारों वर्ष पुरानी परंपरा से चलती आ रही है। आज भी इस परंपरा को अयोध्या के लोग जीवित रखेंगे। दर्शन कोरोना को लेकर दर्शक कब कोरोना को लेकर सभी बड़े आयोजनों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है और और अयोध्या में होने वाले आयोजनों के दौरान लाखों व हजारों की संख्या में होने वाली भीड़ न एकत्रित हो, इसके लिए कोई त्योहार पर प्रतिबंध है। लेकिन अयोध्या का परिक्रमा सनातन धर्म के साधु संतों की परंपरा है, जिसके कारण इस परंपरा को नहीं रोका जा सकता है। इसलिए अयोध्या के साधु संत ही इस पर, परंपरा को निभाने के लिए अनुमति दी गई है, जिसमें कोई भी श्रद्धालु इस दौरान अयोध्या में प्रवेश नहीं कर सकेगा। जिसको लेकर अयोध्या मंडलायुक्त एमपी अग्रवाल अयोध्या में होने वाली दीपोत्सव 2020 परिक्रमा एवं कार्तिक पूर्णिमा मेला की तैयारी को लेकर, जिसमें बताया गया कि श्री राम मंदिर भूमि पूजन के बाद यहां श्रद्धालुओं की ज्यादा आगमन की संभावना है, पर कोविड प्रोटोकॉल के कारण पूर्व पूर्व प्रक्रिया को नियंत्रित किया जाना है। इसके लिए हमें सीमावर्ती जनपदों गोंडा, बस्ती, अंबेडकर नगर, सुल्तानपुर, अमेठी, बाराबंकी आदि जनपदों के बैरियर व्यवस्था को मजबूत करना होगा, जिससे बाहरी लोगों की भागीदारी न हो सके और इस दीपोत्सव एवं कार्तिक मेले को अयोध्या वासियों के लिए स्थानीय मेले के रूप में मनाना होगा तथा बाहरी लोग किसी भी प्रकार से न आ, न आ पाए। इसके लिए हमें मजिस्ट्रेट, क्षेत्राधिकारी और संयुक्त बैठने बैठ के शांति समिति का ग्राम प्रधानों एवं थानाध्यक्षों आदि के साथ बैठ के आयोजित करना होगा। इसके लिए इन क्षेत्रों के प्रभारी ढंग का कार्य करना है। इसके लिए एक अंतर्जनपदीय व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है, जिसका नंबर नौ चार पाँच चार चार जीरो दो छह चार दो है, जिसके माध्यम से सूचना दी जाएगी तथा प्रचार प्रसार किया जाएगा। Prime News24 के लिए अयोध्या से ब्यूरो चीफ शैलेंद्र तिवारी की रिपोर्ट।